नमस्कार दोस्तों मैं हुरे मिंदर कुमार अभी एक बार फिर से मेरे इस YouTube चैनल और क्यार गरेशन में आप सभी का बहुत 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 श्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में आपको बटाऊंगा सक्रीद पर एक बार में मेटर खुलने का असान तरीका दोस्तों आज कोलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिप करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे नहीं नहीं वीडियो देखने के लिए यह साथ में बिल आइकन को भी जरूर दबाए इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इंडिरेक्ट फिलम द्वारा एक बार में सब्सक्राइब सब्सक्राइब कंपूर्टर से अपना प्रिंटर द्वारा एक मास्टर टीपी निकाल लेंगे ट्रेंस पेपर इसको बुक्त है वह निकाल लेंगे जो भी साधिक आपका मेंटर है इस पर टाइप करके निकाल लेंगे इसके बाद कि यह हो फिलम जिसके बार हम आपको बताएंगे कि अच्छा से पैसे फर्मा त्यार हो गई है यह फिलम आपको इस्टेशनरी के पास मिलेगा अब सब्सक्राइब इस दोल तुराइब आपको करेंगे कर लोगे अब आपको है अध्याओं डाइज और विसको फाह रोरां जो हमें आपको पास इसके रिए को जन्याओं कर दुट कर दुट कर दुट कर दुट कर दुटान अजर हा तुट इस तील हम प्यूदी आ रख तुट कर दुट करना हुआ एक ऐसे इस्पोजर बनाना हुआ जिसमें एक सीशा लगा हुआ है जो इस्पोज कर सके दोफ में अपने कि खर्मे को ऐसे लकड़ी से बनवा लगे एक उसमें एक सीशा बागी मुला लगा देंगे करें देखें दोस्तों एक स्पोजर ऐसे वसी से लगा हुआ बीच में गयप होगा तक यहां पेपर रख सकें इसको अच्छा से दबा सकें सब्सक्राइब क्या करेंगे इसको रखेंगे निच्चे इसके बाद रेड कोलर का जो फीलम सीट है इसको हम रखेंगे उपर से इसको रखने के बाद पेपर से इसको दबा देंगे तक यह इधर उदर ना भाग पाए है हमारा फिलन अच्छा से इस्पोज हो जाए है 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 इसको दूप इसको दूप में एक मिनिट तक रखना है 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 इसको दूप में रखने बाद इसको फिल से लाएंगे उसके बाद क्या करना है आपको एक मेडिशिंट के दूपान से हैड्रोजन के इसमें एक परात में पहले रखते हैंगे नीचे इसके बाद हम लोग फिलम हम फिलम एस्पोज करके लाएं उसको इसमें रखेंगे फिर हैड्रोजन को से डाब लाएंगे उसके बाद हम गरम पानी करेंगे कुछ डबाव में कोई एक डबा में गरम पानी कर लेंगे है जाए लाइन ही तो लाइन से नहीं तो गए शुल तो गएस है आप देखिए रहे होंगे कि यहां गरम पानी करेंगे लाएंगे है तो फिर हाइड्रोजन को हम उसी डाब में वापिस लग लेंगे है जो पानी गरम हो जाएंगे है करी देखता नहीं तो फिर गया है की तो हिल तो है ऐ सिता कर गिखता शुल । राए है गेंगे पात को लेखता कि यह पूरा कि लिए शाना प्लेगा है कि इसके बाद धंडा पाई दालेगा कि अब को दीखता है अब बिल्कुट के लिए फर्मा तयार हो गया है अब इस्कून कातर के स्क्रीन पर बढ़ाएंगे कि यह हुए इस्क्रीन पहले से और भी छाफ सब छाफ रखें इस पर यह किसी इतना बड़ा हो इतना अब कि इतना भी फर्मा लगा सकते इस पर यहां फर्मा लगांगे थोड़ा थोड़ा पाने से धोरेंगे इसको अपने जिल्ला हो जाए इसको ऐसे करके स्क्रीन के उपर लगाएंगे इस बढ़ गया किस्क्रीन पुल आएंगे बाद क्या प्रेपर में लेंगे इसको नीचे रखेंगे इसको क्या करना है इसक्रीन पुलाएंगे और इसपर रखेंगे पेपर प्रेपर लगाँए कि इसको हम ऐसे प्रेश्ट करेंगे ताकि यह अच्छा से चिप अब जाए इसके रिए में जूर से दबा दबा तो इसको टेश्टे कर देंगे जब पाने इसमें कर सुप जाएजा कि इसको क्या करने कि अब रूप में लेगाता रखते हैं इसको क्या करने कि दूप में लेगाता रखते हैं